जय हिंद, मैं ललित खत्री और आज बात भिखारी मुक्त शहर करने की। राजस्थान में अब भिखारी पकड़ो अभियान शुरू होगा। 10 फरवरी से इसकी शुरुआत होगी और इसकी शुरुआत होगी जयपुर से, जहां पर पुलिस वाले भिखारियों को पकड़कर स्वयंसेवी संस्थाओं को सौंपेंगे।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
राजस्थान सरकार ने ऐसे स्वयंसेवी संस्थाओं के साथ एमओयू किया है जहां पर इन भिखारियों को पकड़कर इनका पुनर्वास किया जाएगा। राजस्थान के समाज कल्याण मंत्री मास्टर भंवरलाल मेघवाल ने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की मंशा थी कि राजस्थान को भिखारी मुक्त बनाया जाए, जिसकी घोषणा बजट में की गई थी, मगर इसको कैसे लागू करना है इस पर मंथन चल रहा था। इस पूरी समस्या पर सबसे बड़ी समस्या यह थी कि पुलिस विभाग भिखारियों को तो पकड़ लेता था, मगर इनको कहीं रखने की जगह नहीं थी। इन्हें पकड़कर हवालात में रखने के बाद इनका का क्या किया जाए इस पर कोई नीति नहीं बन रही थी, जिसकी वजह से राजस्थान को भिखारी मुक्त नहीं बनाया जा सकता था। मगर अब जिला बार ने एनजीओ की सूची मंगवाई है, जिसकी छटनी करके ऐसे स्वयंसेवी संस्थाओं को ये जिम्मेदारी सौंपी जाएगी जिन्हें पुलिस भिखारियों को पकड़कर सौंप सके। इसके लिए गहलोत सरकार ने एनजीओ के लिए नियम भी तय किए हैं, जिससे जहां पर पर्याप्त कमरे और लैट बाथ के इंतजाम होंगे वहां इन्हें रखा जाएगा। भिखारियों के बच्चों के लिए भी पढ़ाई की व्यवस्था होगी और उनके पुनर्वास के लिए कार्यक्रम चलाए जाएंगे। इसके लिए गहलोत सरकार पहले जिलावार निविदाएं मांग रही थी, लेकिन अब जयपुर कलेक्टर ने पहल करके ऐसी स्वयंसेवी संस्थाओं से निविदाएं मांगी हैं, जिनमें दो तीन का चयन किया जा चुका है। जयपुर से शहर को भिखारी मुक्त करने का अभियान शुरू होगा और इसके बाद पूरे राजस्थान में लागू किया जाएगा। गौरतलब है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पिछली बार बजट में घोषणा की थी कि राजस्थान को भिखारी मुक्त बनाया जाएगा, क्योंकि भिक्षावृत्ति एक अभिशाप है। इसके लिए जयपुर शहर के हर चौराहे पर सादी वर्दी में स्वयंसेवी संस्थाओं के लोगों के साथ एक पुलिसकर्मी को तैनात किया जाएगा, जो कि पूरे शहर के इस अभियान को चलाएगा।